केरल के तिरुवनन तपुरम्मे स्थित पदमनाभास्वामी मंदिर के बारे में तो आपने जरूर सुना होगा, क्योंकि यह मंदिर अपने रहसे और अथा खजाने की वज़े से दुनिया भर में प्रसिद्ध है, इसे भारत का सबसे अमीर मंदिर भी कहा जाता है, इस मंदिर दरवाजा आज तक खोला नहीं गया है, या यूँ कहें कि कोई भी उसे खोल नहीं पाता है, बताय जाता है कि इसके पीछे एक गहरा रहसे चुपा हुआ है, तो आए ये जानते हैं इस मंदिर के बारे में केरल की राजदानी तिरुवनन तपुरम के मध्य में स्थेत है पदमनाभ स्वामी का मंदिर, विशाल केले की तरह दिखने वाला यह मंदिर विश्णु भक्तों के लिए महत्वपून आस्थास्थल है, यहां भगवान विश्णु शेशनांग पर्षयन मुद्रा में विर प्रिहास काफी पुराना है, महा भारत के अनुसार, श्री कृष्ण के बड़े भाईद बल्राम इस मंदिर में आये थे, और यहां पूजा अर्चना की थी, मायता है कि मंदिर की स्थापना 5000 साल पहले कल्यूग के प्रतम दिन हुई थी, लेकिन 1733 में त्रामना कोर के राज है, यहां भक्तों को अलग-अलग दरवाजों में से भगवान विश्णू की लेटी हुई प्रतीमा के दिव्यदशन करने को मिलते हैं, इस मूर्ती में शेशनाग के मूह इस तरह खुले हुए हैं, जैसे शेशनाग भगवान विश्णू के हाथ में लगे कमल को सूंग रह की मूर्ती स्थापित हैं, मुख्य कक्ष जहां विश्णू भगवान की लेटी हुई मुद्रा में प्रतिमा है, वहां कई दीपक जलते रहते हैं, इन ही दीपकों के उजाले से भगवान के भववे दर्शन होते हैं, ऐसा माना जाता है कि त्रावना कोर के राजा मारत वर्माने ही मंदे के तहखानों में भारी मात्रा में खजाना छुपा कर रख दिया था, इस मंदे के छे तहखाने सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में खोले जा चुके हैं, जिसमें से भारी मात्रा में सोने चांदी और हीरे जवारात मिले हैं, इनकी कीमत अर्बों खर्बो में बताई जाती है, कहते हैं की, इस मंदे के साथ में तहखाने के दरवाजे को भी खोलने की कोशिश की गई थी, लेकिन दरवाजे पर बने बड़े से सापके चित्र को देख कर काम रोग दिया गया, माना जाता है कि साथ में दरवाजे को खोलना अशुब होगा, मायनता है कि सातवां दर्वाज़ा शापित हैं जो कोई भी उसे खोलने की कोशिश करेगा उसकी मौत हो जाएगी Σाथ ही यह भी माना जाता है कि इस दर्वाजे को खोलने से धरती पर प्रल मेड़े जाएगा कहा जाता है इस दरवाजे को कोई तपस्वी गरुड मंत्र बोल कर ही खोल सकता है अगर उचारण सही से नहीं किया गया तो उसकी मृत्यू हो जाएगी कहते हैं कि एक बार कुछ लोगों ने इसे खोलने की कोशिश की थी लेकिन जहरीले सामपों के काटने से उनकी मौत हो गई थी आज भी इस अकूत संपत्ति की देखभाल त्रवण को राज परिवार करता है मंदिर में अत्यंत कड़ी सुरक्षा विवस्था के साथ साथ यहां श्रधालूओं के प्रवेश के नियम भी है पुरुष केवल धोती मुन्डू पहन कर ही प्रवेश कर सकते हैं और महिलाओं के लिए साढ़ी पहन ना अनिवारे है अनिव किसी भी लिबास में प्रवेश यहां वर्जित है राजदानी तिरुवनंत पुरम को यह नाम भगवान विश्णू के अनंत्फन वाले नाक्य कारण ही मिला है मंदिर में एक स्वर्ण स्थम्भ बना हुआ है जिसकी सुन्दर्ता को शधालू एक टक निहारते रहते हैं मंदिर का स्वर्ण जड़ित गोवपुरम साथ मंजिल का 35 मीटर उंचा है कई एकड में फैले मंदिर में महीन कारीगरी का भी कमाल देखते ही बनता है मंदिर के बाहर पवित्र सरोवर है जिसे पदमनाब तीर्थ कहते हैं श्रीपदमनाब मंदिर की एक विशेषता है कि इस मंदिर में भगवान विश्नु की शनमुद्रा बैठी हुई और खड़ी मूर्तियां स्थापत की गई हैं सभी मूर्तियों की विशेष रूप से पूजा अर्चना की जाती है तीनों मूर्तियों की पूजा अलग-अलग तरीके से की जाती है गर भग्रह में भगवान विश्नु की शनमुद्रा में मूर्ति का श्रिंगार फूलों से किया जाता है पूजा के समय इन फूलों को मू प्रेल और अगस्त नवंबर महीनों में वर्ष में दो बार दार्मेक समारों होता है। इस समारों में आउत, अवित्र स्नान किया जाता है। इस समारों में भगवान विश्नु, नर्सीह और भगवान श्री कृष्ण की मूर्तियों को नगर के बाहर समुद्र किनारे पर ले जाकर सनान कराया जाता है। यह थी श्री पद्मनाभस्वामी मंदिर के बारे में कुछ महत्वपून जानकारी। मुझे आशा है कि आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है तो कृप्या वीडियो को लाइक और शेयर करें। और हाँ, चैनल को सब्सक्र करना न भूले। हम ऐसे ही आमेजिंग फैक्ट्स लाते रहेंगे। धन्यवाद।